हेलो एंड welcome दोस्तों, आज मैं बताने जा रही हूँ breast यानी स्तनों को सुंदर और सुडौल बनाने के घरेलू उपाय के बारे में। महिलाओं की सुंदरता को बनाए रखने और पुरुषों को उनकी तरफ आकर्षित करने में स्त्री स्तन एक महत्वपूर्ण अंग है। इसलिए स्त्रियां अपने वक्ष स्थल का बहुत ध्यान रखती हैं, उन्हें पूर्ण रूप से विकसित रखने की कोशिश करती है। ये न सिर्फ इनकी बाहरी सुंदरता को बढ़ाता है बल्कि इनके अंदर के आत्मविश्वास को भी बढ़ाता है। अगर किसी स्त्री के छोटे स्तन होते हैं तो इससे उनमें हीन भावना उत्पन्न हो जाती है। महिलाओं के स्तनों का बेडौल होने का कारण बच्चे का स्तनपान या कोई रोग हो सकता है। इसलिए महिलाएं इन्हें सुडौल बनाने के लिए अनेक तरह के उपायों और क्रीम का इस्तेमाल करती हैं, किंतु क्रीम में मिलने वाले रसायन आपके स्तनों को नुकसान पहुंचा सकता है। तो आज हम आपको कुछ ऐसे घरेलू उपाय बता रही हूँ जिसका इस्तेमाल कर आप सुंदर और सुडौल स्तन पा सकती हैं। अनार का छिलका पीसकर breast पर लेप करने से breast में कसाव होता है और breast सुडौल बनता है। जैतून का तेल यानी ऑलिव ऑयल और बादाम का तेल मतलब आलमंड ऑयल दोनों को मिलाकर दोनों स्तनों पर गोलाई में हथेली घुमाते हुए मालिश करने से स्तन सुंदर और सुडौल हो जाते हैं। एक अंडा फेंट कर उनमें एक नींबू का रस और 2 चम्मच बेसन मिलाकर पेस्ट बना लें और स्तनों पर लगाकर सूखने दें। इससे स्तनों की ढीली पड़ी मांसपेशियां तन जाती है और स्तन सुडौल हो जाते हैं। स्तनों को बड़ा और सुडौल बनाने के लिए रोज़ तेल की मालिश करना ज़रूरी है। सरसों तेल की मालिश से भी फ़ायदा होता है। ऑलिव ऑयल में 1 चम्मच सिरका या विनेगर मिलाकर नीचे से ऊपर गोलाई में हथेली से मालिश करें तो स्तन टाइट और सुडौल हो जाते हैं। प्याज का उपयोग स्तनों को चुस्त, नर्म और उन्नत रखने के लिए किया जाता है। अगर प्याज के रस में थोड़ा शहद और हल्दी मिलाकर स्तनों पर मालिश करें तो इससे ढीले और लटके हुए स्तनों में भी कसावट आ जाती है और वो भी आकर्षक दिखने लगते हैं। ये उपाय शादीशुदा औरतों और उन औरतों के लिए बहुत लाभदायी है जिन्होंने अपने बच्चे को breast फीडिंग या स्तनपान कराया हो। तो दोस्तों, आज आपने जाना स्तनों को सुंदर, बड़ा और सुडौल बनाने के घरेलू आयुर्वेदिक उपाय के बारे में। दूसरी और नई नई जानकारी और अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you.